हेलो गाइज, कैसे हो आप सब? उम्मीद करता हूं अच्छे होंगे। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में आपको Google Drive के सभी A to Z setting और फीचर के बारे में बताने वाला हूं, क्योंकि गाइज जो Google Drive है ये सभी के फोन में होता है, लेकिन गाइज 90% लोगों को Google Drive के बारे में पता नहीं होता कि आखिर इसको कैसे यूज करते हैं। गाइज अगर आप अपने डेटा को लाइफ टाइम तक के लिए सेव करना चाहते हो तो Google Drive से अच्छी चीज आपको नहीं मिलेगी। गाइज आप में से काफी सारे लोग अपने फोटोज को, वीडियो को, डॉक्यूमेंट को पेन ड्राइव में सेव करते होंगे, फोन में करते होंगे और हार्ड डिस्क में करते होंगे, लेकिन गाइज जब ये जो डिवाइस है ये खराब हो जाते हैं तो आप अपने डेटा को रिकवर नहीं कर पाते हो। इसी के साथ में आपका जो डेटा है वो लॉस हो जाता है। गाइज अगर आप अपने डेटा को Google Drive में सेव करोगे तो दोस्तों वो लाइफ टाइम तक के लिए सेव हो जाएगा, आप उसको लाइफ टाइम तक के लिए यूज कर सकते हो। और गाइज इसकी खास बात यह है कि Google Drive में आप 15 जीबी तक का डेटा फ्री में सेव कर सकते हो। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में आपको पूरा A to Z setting और फीचर के बारे में बताने वाला हूं कि कैसे आप Google Drive को यूज कर सकते हो, क्या-क्या इसमें हमें फीचर मिलते हैं, कैसे आप अपने फोटो, वीडियो, डॉक्यूमेंट को अपलोड कर सकते हो, कैसे आप डाउनलोड कर सकते हो। तो दोस्तों आज का ये वीडियो काफी इंटरेस्टिंग और काफी इंपॉर्टेंट होने वाला है, तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि वीडियो को पूरा जरूर देखेगा। और गाइस अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर, कमेंट, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। आप गाइस चलिए मैं आपको Google Drive के सभी A to Z setting और फीचर के बारे में बताता हूं। तो दोस्तों यहाँ पे हमने Google Drive को ओपन कर लिया है। जब आप Google Drive को ओपन करोगे तो कुछ इस तरह का इंटरफेस मिलेगा। इसके बाद गाइज आपको यहाँ पे क्लिक करके अपने जीमेल आईडी को सेलेक्ट करना होगा। जब आप जीमेल आईडी को सेलेक्ट कर लोगे तो आपका जो अकाउंट है वो क्रिएट हो जाएगा। अब गाइस चलिए मैं आपको बताता हूं कि कैसे आपको अपना डेटा Google Drive में अपलोड करना है, फिर इसके बाद मैं आपको इसके फीचर्स और सेटिंग के बारे में बताऊंगा। गाइस आपको सबसे पहले यहाँ पे प्लस पे क्लिक करना होगा। जब आप यहाँ प्लस पे क्लिक करोगे तो आपको काफी सारे ऑप्शन मिलेंगे। गाइस यहाँ पे नीचे जो ऑप्शन है ये एप्लीकेशन के ऑप्शन है, जैसे यहाँ पे गूगल डॉक हो गया, गूगल सीट हो गया और उसके बाद यहाँ पे गूगल स्लाइड। जब आप इन तीनों पे क्लिक करोगे तो आप रीडायरेक्ट हो जाओगे प्ले स्टोर में, आपको ये एप्लीकेशन इंस्टॉल करने होंगे। अब गाइज यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलता है फोल्डर का, अपलोड का और स्कैन का। अब यहाँ पे आपको एक फोल्डर क्रिएट करना होगा। जैसे आप फोटो अपलोड करना चाहते हो तो आपको फोटो के नाम से एक फोल्डर बना लेना है। अगर आप वीडियो अपलोड करना चाहते हो तो आपको वीडियो के नाम से, डॉक अपलोड करना चाहते हो डॉक के नाम से। तो दोस्तों यहाँ पे हम फोल्डर पे क्लिक कर लेते हैं। अब यहाँ पे जैसे मुझे फोटो अपलोड करना है, ठीक है, तो यहाँ पे हम इसका नाम फोटो डाल देते हैं। तो गाइज यहाँ पे हमने फोटो डाल दिया। अब यहाँ पे हम क्रिएट कर लेते हैं। हमारा जो फोल्डर है वो क्रिएट हो चुका है। अब हम इस फोल्डर पे क्लिक करते हैं। गाइज अब यहाँ पे आपको अपना डेटा अपलोड कर देना है। जो भी फोटो आपको अपलोड करना है सिंपली आपको यहाँ पे प्लस पे क्लिक करना होगा। इसके बाद गाइज आपको यहाँ पे अपलोड पे क्लिक करना होगा। जब आप अपलोड पे क्लिक करोगे तो आपके फोन की जो गैलरी है वो ओपन हो जाएगी, फाइल मैनेजर आपको यहाँ पे शो हो जाएगा। मतलब गाइज आपके फोन का जितना भी डेटा है आपको यहाँ पे शो हो जाएगा। यहां से आप अपने डेटा को अपलोड कर सकते हो। अब जैसे यहाँ पे हम एक फोटो सेलेक्ट कर लेते हैं। तो गाइज यहाँ पे हम एक फोटो सेलेक्ट करते हैं। मुझे जो भी फोटो अपलोड करना है मैं यहाँ पे क्लिक करता हूं और जैसे मुझे ये वाला फोटो अपलोड करना है तो गाइज यहाँ पे आप देख सकते हो हमारा जो फोटो है वो अपलोड होना स्टार्ट हो चुका है।
यहाँ पे थोड़ा सा टाइम लगता है, यानी गाइज आपके इंटरनेट की स्पीड के ऊपर डिपेंड करता है अपलोडिंग। तो गाइज आप यहाँ पे देख सकते हो हमारा जो फोटो है वो Google Drive में अपलोड हो चुका है। अब हम इस पे क्लिक करते हैं। गाइज यहाँ पे आप देख सकते हो हमारा जो फोटो है वो अपलोड हो चुका है। अब गाइज आपका ये जो फोटो है ये लाइफ टाइम तक के लिए सेव हो चुका है। आपको सिर्फ अपने जीमेल आईडी का पासवर्ड और आ, मतलब कि जीमेल का जो डिटेल है वो याद रहना चाहिए। गाइज अगर आपका फोन खराब हो जाता है, चोरी हो जाता है, तो गाइज आप अपने जीमेल आईडी को दूसरे फोन में लॉगिन करके अपने फोटो को डाउनलोड कर सकते हो, रिकवर कर सकते हो। अब चलिए मैं आपको इसके सेटिंग और फीचर के बारे में बताता हूं जो कि काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। गाइज जब आप यहाँ पे थ्री डॉट पे क्लिक करोगे तो आपको यहाँ पे काफी सारे ऑप्शन मिलेंगे। जैसे यहाँ से आप इस फोटो को शेयर कर सकते हो किसी के पास भी। इसके बाद आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा ऐड टू स्टेयर्ड। जब आप यहाँ पे क्लिक करोगे तो होम पेज पे एक स्टेयर्ड का ऑप्शन है, मतलब कि आप इसको फेवरेट भी कह सकते हो। वहां पे ये फोटो ऐड हो जाएगा, आप डायरेक्टली इसको ओपन करके देख सकते हो। इसके बाद गाइज आपको यहाँ पे तीसरे नंबर पे एक ऑप्शन मिलता है मेक अवेलेबल ऑफलाइन। यानी गाइज जब आप इस पे क्लिक करके इसको आप एक टाइप से क्रिएट कर दोगे कि ऑफलाइन के लिए। गाइज इसका मतलब ये होता है कि अगर आपके फोन में इंटरनेट नहीं चल रहा है तब भी आप इस फोटो को यूज कर सकते हो। तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हो ये जो फोटो है ये अवेलेबल हो चुका है ऑफलाइन के लिए, यानी इंटरनेट नहीं चलेगा तब भी हम इस फोटो को यूज कर सकते हैं। इसके बाद गाइज आपको यहाँ पे चौथे नंबर पे एक ऑप्शन मिलता है लिंक शेयरिंग ऑफ। गाइज आप इसके लिंक को शेयर कर सकते हो और गाइज कोई भी बंदा, दूसरा बंदा आप उस लिंक पे क्लिक करके इस फोटो को डाउनलोड कर सकता है। यहाँ पे जब आप इस पे क्लिक करोगे तो जो लिंक है वो एक्टिवेट हो जाएगा, ऑन हो जाएगा। अब आप यहाँ पे देख सकते हो जो लिंक है वो ऑन हो चुका है। इसके बाद गाइज यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलता है कॉपी लिंक, आप इसके लिंक को कॉपी कर सकते हो। अब गाइज आपको यहाँ पे एक और ऑप्शन मिलता है मेक ए कॉपी। गाइज अगर आप इस फोटो का कॉपी करना चाहते हो तो आप इस पे क्लिक करके आ, इसके आ, इस फोटो का एक और कॉपी बना सकते हो। जब आप इस पे क्लिक करोगे तो आपको यहाँ पे क्रिएट यानी सेलेक्ट का ऑप्शन आ जाएगा। जब आप यहाँ पे सेलेक्ट करोगे तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हो इसका दो कॉपी हो चुका है, यानी सेम फोटो दो कॉपी। तो गाइज आप फोटो का कॉपी भी बना सकते हो। इसके बाद गाइज आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिलता है सेंड ए कॉपी। गाइज इस फोटो को आप किसी के पास भी शेयर कर सकते हो, यानी सेंड मतलब इसका एक कॉपी जो है वो शेयर कर सकते हो किसी के पास भी, व्हाट्सएप पे, ब्लूटूथ से, आ, सोशल मीडिया जितने भी आ, जितने भी प्लेटफॉर्म है आप उन पे आ, इसको शेयर कर सकते हो। इसके बाद गाइज यहाँ पे लास्ट में आपको ऑप्शन मिलता है ओपन विथ। जब आप इस पे क्लिक करोगे तो आपके फोन में जितने भी एप्लीकेशन होंगे, जैसे फोटो एप्लीकेशन हो गया, गैलरी हो गया, फोटो लैब हो गया, पिक्सल लैब, मतलब कि जितने भी एप्लीकेशन है उनका ऑप्शन आ जाएगा, उनमें आप इस फोटो को ओपन कर सकते हो।
अब गाइस यहाँ पे हमें एक ऑप्शन मिलता है डाउनलोड का। गाइस डाउनलोड पे क्लिक करके आप अपने फोटो को Google Drive से डाउनलोड कर सकते हो और वो जो फोटो है वो आपके गैलरी में शो होने लगेगा। इसके बाद यहाँ पे रीनेम का ऑप्शन मिलता है, आप इसके नाम को चेंज कर सकते हो। और गाइस यहाँ पे एक ऑप्शन मिलता है ऐड शॉर्टकट टू Drive, आप Drive के शॉर्टकट में भी इस फोटो को सेव कर सकते हो, ऐड कर सकते हो। यहाँ पे आपको मूव का ऑप्शन मिलता है, अगर आप इस फोल्डर से किसी दूसरे फोल्डर में फोटो को मूव करना चाहते हो तो आप इस पे क्लिक करके मूव कर सकते हो। अब यहाँ पे लास्ट में एक ऑप्शन मिलता है डिटेल्स एंड एक्टिविटी, आप इस फोटो की प्रॉपर्टी देख सकते हो, इसका पूरा डिटेल देख सकते हो, कब आपने इसको क्लिक किया था, इसकी कितने एमबी का फोटो है, सारा डिटेल आपको यहाँ पे शो हो जाएगा। दोस्तों इसके बाद आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिलता है प्रिंट का, आप इस फोटो को अगर प्रिंट करना चाहते हो तो गाइज आप इसको यहाँ से प्रिंट कर सकते हो। अब यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलता है ऐड टू होम स्क्रीन, यानी गाइज जो फोल्डर में फोटो है अगर आप इस फोटो को डायरेक्टली Google Drive के होम स्क्रीन पे सेव, सेव करना चाहते हो, वहां पे शो करना चाहते हो, तो दोस्तों आपको यहाँ पे ऐड टू होम स्क्रीन पे क्लिक करना होगा और वो फोटो डायरेक्टली Google Drive के होम स्क्रीन पे सेव हो जाएगा। यानी गाइज जब आप Google Drive को ओपन करोगे तो आपका जो फोटो है वो शो होगा आपको डायरेक्टली। यहाँ पे आपको रिमूव का ऑप्शन मिलता है यानी डिलीट का, अगर आप इसको डिलीट करना चाहते हो तो आप इसको डिलीट कर सकते हो। अब गाइज यहाँ पे आपको रिपोर्ट एब्यूज का ऑप्शन मिलता है, तो गाइज अगर आप रिपोर्ट वगैरह करना चाहते हो Google Drive को तो आप कर सकते हो। इसके बाद गाइज आपको यहाँ पे और भी काफी सारे फीचर्स यानी सेटिंग्स मिलते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हम बैक करते हैं। बैक आने के बाद आपको यहाँ पे थ्री लाइन पे क्लिक करना होगा। जब आप यहाँ पे थ्री लाइन पे क्लिक करोगे तो आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा रिसेंट का। रिसेंट का मतलब ये होता है कि कौन सा फोटो आपने करंट टाइम में, मतलब अभी कुछ सेकंड पहले डाउनलोड किया है या अपलोड किया है, रिसेंट में आपको वो सब चीज शो हो जाएगा। यानी अगर आप फोटो वीडियो डॉक्यूमेंट अपलोड करते हो, डाउनलोड करते हो, तो दोस्तों आपको यहाँ पे रिसेंट में दिख जाएगा कि सबसे पहला मतलब सॉरी सबसे लास्ट आपने कौन सा काम इसमें किया है। इसके बाद गाइज आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा ऑफलाइन का। गाइज मैंने आपको अभी एक फीचर बताया था कि आप मेक अवेलेबल ऑफलाइन बना सकते हो। गाइज जब आप ऑफलाइन के लिए क्रिएट कर दोगे, अवेलेबल कर दोगे, तो यहाँ पे ऑफलाइन में वो फोटो सेव हो जाएगा, आपको शो होगा। आप यहाँ पे देख सकते हो ऑफलाइन में ये फोटो दिख रहा है हमें, यानी आपके फोन में इंटरनेट नहीं चल रहा है, डेटा डेटा नहीं है, तब भी आप इस फोटो को यूज कर सकते हो। इसके बाद गाइज आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिलता है बिन का। जब आप यहाँ पे बिन पे क्लिक करोगे तो दोस्तों डिलीटेड जितने भी फोटोज होंगे, फोल्डर होंगे, आपको यहाँ पे शो हो जाएंगे और यहाँ से आप उसको रिस्टोर यानी रिकवर कर सकते हो। और गाइज इसका एक लिमिटेड टाइम होता है, फोटो एप्लीकेशन में तो साठ दिन का टाइम होता है, इसमें भी कुछ दिन का टाइमिंग होता है कि गाइज उतने दिन के अंदर आप अपने फोटो को रिकवर कर सकते हो।
इसके बाद गाइज आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा बैकअप का। जब आप यहाँ पे क्लिक करोगे तो दोस्तों आपके जीमेल आईडी पे जो भी बैकअप सेव होगा आपको यहाँ पे शो हो जाएगा। जैसे यहाँ पे हम इस पे क्लिक करते हैं, एक बैकअप जो है वो सेव है। यहाँ पे ऐप डेटा का जो बैकअप है वो सेव है, कॉल हिस्ट्री सेव है, डिवाइस सेटिंग का जो बैकअप है वो सेव है। तो आप इस तरह बैकअप भी देख सकते हो कि आपके जीमेल आईडी पे किस चीज का बैकअप सेव है। इसके बाद गाइज यहाँ पे हमें एक ऑप्शन मिलता है सेटिंग का, हम इस पे क्लिक कर देते हैं। इसके अंदर आपको काफी सारे सेटिंग्स और फीचर मिलेंगे। गाइज आप यहाँ पे ऊपर देख सकते हो हमें एक ऑप्शन मिलता है स्टोरेज का। दोस्तों आप इसमें पंद्रह जीबी तक का डेटा फ्री में अपलोड कर सकते हो और यहाँ पे आप देख सकते हो कि कितना स्टोरेज आपका फ्री है, कितना यूज हो चुका है। यहाँ पे जो हमें स्टोरेज मिला है वो है पंद्रह जीबी और यहाँ पे जो यूज हुआ है वो है थ्री पॉइंट फाइव एम बी ही सिर्फ यूज हुआ है। अब इसके बाद गाइज यहाँ पे आपको बैकअप एंड रीसेट का ऑप्शन मिलता है। गाइज इस पे आप क्लिक करके बैकअप क्रिएट कर सकते हो, यानी आप अपने गैलरी के फोटोज का बैकअप क्रिएट कर सकते हो, वो आके Google Drive में सेव हो जाएगा। इसके बाद आपको यहाँ पे नोटिफिकेशन सेटिंग मिलता है, आप नोटिफिकेशन की सेटिंग कर सकते हो। अब गाइज यहाँ पे आपको थीम का ऑप्शन मिलता है, इसमें भी आपको डार्क मोड और लाइट का ऑप्शन मिल जाता है। अगर आप डार्क मोड यूज करना चाहते हो तो आप इसको डार्क कर सकते हो। अब गाइज यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलता है क्लियर कैसे का। गाइज आप यहाँ पे क्लियर कैसे कर सकते हो, जो कैसे फाइल्स हैं वो ऑटोमेटिकली डिलीट हो जाएंगे, क्लियर हो जाएंगे। यहाँ पे आप कैसे साइज भी देख सकते हो, ढाई सौ एम बी का कैसे फाइल है तो आप उसको डिलीट कर सकते हो। तो दोस्तों मैंने आपको लगभग Google Drive के सभी फीचर्स और सेटिंग के बारे में बता दिया है, जो कि काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। आप इस तरह Google Drive को यूज कर सकते हो। अब गाइज यहाँ पे आपको वो स्टेड वाले और फेवरेट वाले जो मैंने फीचर्स बताए थे, यहाँ पे आपको होम स्क्रीन पे ही शो, शो हो जाते हैं। और गाइज यहाँ पे आप डायरेक्टली क्लिक करके अपने फोटोज को देख सकते हो। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दो यार, चैनल पे नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि मैं ऐसे ही नए नए एप्लीकेशन से रिलेटेड, नए नए जानकारी से रिलेटेड वीडियो बनाता रहता हूं। वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।